जैसे कि सर हम लोग बचपन से ही जानते हैं गा गी के लिए हम shall और will use करते हैं। जैसे
ये बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा, कॉमन सवाल आपने पूछा, बहुत लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं। ओ baby don't break my heart, I will I will, ये मूवी है, मूवी का नाम पता है?
I don't know.
You don't know. क्या मैं ले लूं? Shall I take. क्या मैं पूछ लूं? Shall I ask. तो ये अमेरिकन वेज में, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ यूज shall, जैसे आप एंकर बनते हैं क्लास में, तो क्या मैं एंकर बन जाऊं?
Morning sir, मैं एक क्वेश्चन लेके आई हूँ। जैसे कि सर हम लोग बचपन से ही जानते हैं गा गी के लिए हम shall और will use करते हैं। जैसे आई और वी के लिए shall and other thing like you, he, she, it के लिए will use करते हैं। तो सर अब now days we are using shall for all, या so sir where we can use like shall?
Other things, other things. Shall कहाँ यूज? ये बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा, कॉमन सवाल आपने पूछा, बहुत लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं। चलिए अभी क्या है, मॉडर्न English में कोई भी सब्जेक्ट हो हम सब जगह will he use करते हैं। यहाँ तक कि एक सॉन्ग भी है, ओ baby don't break my heart, I will I will, ये मूवी है, मूवी का नाम पता है?
I don't know.
You don't know. तो आजकल सब्जेक्ट कुछ भी हो हम will का ही यूज करते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि आई और वी जो बचपन से हमने पढ़ा है कि उसमें अगर shall लगा देंगे तो वो गलत हो जाएगा, लेकिन मॉडर्न English में अभी आप समझें कि अगर हम सबके साथ will लगाने लगे तो हमारे लिए आसान हो गया। अगर हमको बोलना है मैं बनूंगा, I will be.
I will be,
अगर हमको बोलना है कि हम लोग बनेंगे, we will be.
we will be,
लेकिन अब shall ka use हम कहाँ करेंगे?
yeah.
तो shall ka use अगर आप कोई एप्लीकेशन लिख रहे हैं, if you are going to write any application, वहां आपको अगर लिखना है कि मैं आपका आभारी रहूंगा या रहूंगी, तो यहाँ shall ka use करेंगे आप, I shall be grateful. यहां पर आप यूज करेंगे I shall be obliged. तो कोई एप्लीकेशन अगर लिख रहे हैं, कोई फॉर्मल सिचुएशन हो, फॉर्मल मतलब किसी इंटरव्यू में आप जा रहे हैं, कहीं आप सीवी अपने रिज्यूमे को कहीं दे रहे हैं और कोई फॉर्मल सिचुएशन है, किसी आप बड़े ऑफिसर को, गवर्नर को लेटर लिख रहे हैं, तो आपको यूज करना है shall. बाकी आप अपने डेली लाइफ में आई के साथ shall ka use करते हैं तो गलत नहीं होता, बट हम अगर will से सेंटेंस सारे बना सकते हैं और सही भी है, shall I come, तो यहाँ पर लोग जो ट्रांसलेशन की आदत है वो इसकी हिंदी निकाल लेंगे, क्या मैं आऊँगा? नहीं, परमिशन में भी हम shall ka use कर सकते हैं, मतलब structure shall subject V one. जैसे क्या मैं आ जाऊं, shall I come. क्या मैं जाऊं, बोलिए shall I go. क्या मैं ले लूं, shall I take. क्या मैं पूछ लूं, shall I ask. तो ये अमेरिकन वेज में अगर आपको कोई सेंटेंस पूछना हो परमिशन के लिए तो हम shall ka use करते हैं, और shall का ही नहीं हम शुड का भी यूज कर सकते हैं। मतलब ऐसे समझ जाओ कि अगर कोई सेंटेंस हिंदी में खाऊं, जाऊं, बोलूं, पढ़ूं, पढ़ाऊं से परमिशन लेना है तो हम shall और शुड दोनों का यूज करते हैं। जैसे क्या मैं जाऊं, shall I go, should I go. क्या मैं पूछ लूं, Shall I ask? तो shall ka use हम फॉर्मल में तो करते ही हैं, साथ ही साथ हम परमिशन के लिए भी करते हैं। तो ऐसे इनफॉर्मल में आप shall ka use कर सकते हैं और मुझे लगता है आपको करना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि हम लोग shall ka use जल्दी करते नहीं है परमिशन में, इसलिए मुझे लगता है कि आज से, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ यूज shall, जैसे आप एंकर बनते हैं क्लास में, तो क्या मैं एंकर बन जाऊं? Shall I be an anchor? क्या मैं पहले टॉपिक बोलूं? Shall I deliver my topic first? क्या मैं जाऊं?
Shall I go?
क्या मैं बोलूं?
Shall I speak?
क्या मैं एंकर बनूं?
Uh, shall I
Shall I be an anchor? क्या मैं खाना खा लूं?
shall I eat food?
Shall I eat? Shall I eat? Shall I have? क्या मैं आउटडोर आऊं? Shall I come to outdoor?
Shall I come?
क्या मैं आउटडोर?
Shall I come to uh, shall I come to outdoor class?
हाँ, क्या मैं कुछ पढ़ा दूं?
Shall I uh, teach you something?
Teach something, teach something, no to. क्या मैं कुछ पढ़ा दूं?
Shall I teach something?
क्या मैं कुछ पूछूं?
Shall I ask anything?
हाँ, shall I ask anything? क्या मैं एक गाना गाऊं?
Shall I sing a song?
A song. क्या मैं डांस कर लूं?
Shall I dance?
चलो ठीक है, थैंक यू।